नमस्कार, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं Vindhya Times. विजय राघवगढ़ थाना क्षेत्र के बंजारी गांव से लगे वन क्षेत्र में 16 जनवरी को एक युवक की लाश मिलने के मामले का खुलासा पुलिस ने कर दिया है। शुक्रवार को पुलिस अधीक्षक अभिजीत रंजन ने बताया कि युवक की हत्या उसकी पत्नी के प्रेमी और मुंह बोले भाई ने की है। हत्या की जाने की साजिश उसकी पत्नी ने रची थी। पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि 16 जनवरी को बंजारी गांव से लगे जंगल में एक युवक की लाश मिली थी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पंचनामा कार्रवाई के बाद पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। शव की पहचान मैहर जिले के बदेरा थाना क्षेत्र के धनवाही गांव निवासी रमाकांत पिता कृष्ण कुमार पटेल के रूप में की गई। इसके बाद मामले की विवेचना के दौरान की गई पूछताछ में जानकारी मिली कि रमाकांत पटेल की शादी 1 मई 2023 को देवास में इंदौर निवासी राखी पटेल से हुई थी। शादी के बाद राखी पटेल ससुराल में करीब 15 दिन रहने के बाद वापस मायके आ गई। पति पत्नी के बीच तालमेल ठीक नहीं होने के कारण वह मायके में ही रह रही थी। 15 जनवरी 2024 को रमाकांत पटेल मोटरसाइकिल से अपनी पत्नी से मिलने ससुराल देवसरी इंदौर के लिए रवाना हुआ, लेकिन रमाकांत पटेल अपने ससुराल नहीं पहुंचा और ना ही वह अपने घर पहुंचा। इस बीच उसकी लाश 16 जनवरी को बंजारी क्षेत्र के जंगल में मिली, जिसके बाद पुलिस ने इस मामले का खुलासा किया। पुलिस ने बताया कि उसकी पत्नी अपने पति के साथ नहीं जाना चाहती थी, इसी वजह से उसने अपने प्रेमी विनय यादव के साथ मिलकर अपने पति को मारने की साजिश रची। वारदात को अंजाम देने के लिए उसने अपने मुंह बोले भाई राजकुमार उर्फ राजा पटेल को भी शामिल कर लिया। राखी का पति रमाकांत पटेल बंजारी क्षेत्र पहुंचा था तो वहां पर उसे पहले से परिचित विनय यादव मिला। दोनों ने बैठकर शराब पी। शाम को जब रमाकांत अपनी पत्नी से मिलने के लिए जाने लगा तो विनय ने उसके साथ मारपीट की और मफलर से गला घोंटकर उसकी हत्या कर दी। वारदात को अंजाम देने के बाद रमाकांत की बाइक वहीं छोड़ दी और उसकी मोबाइल क्षेत्र नदी में फेंक दिया। पुलिस ने नदी से मोबाइल खोज निकाला है। तीनों आरोपियों को हत्या और साक्ष्य छुपाने के आरोप में गिरफ्तार भी कर लिया गया है।
जैसा कि कई बार होता है कि नहीं नहीं ना भाग कर गाँव में ही रहते हैं और ऐसा दिखाने का प्रतीत करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस मामले में क्या आरोपी फरार थे कि वहाँ गाँव में?
हम्म। नहीं, जैसा कि आपने बताया कि घटना कारित करने प्रतीत हो कि वो अपना सामान्य जीवन जो है वो जी रहा है।